क्या भारत में सुसु में भी ब्राह्मणवाद आ चुका है? कुछ लोगों के अनुसार तो हाँ। कैसे फ्लाइट में कर दिए गए मूत्र का धर्म, जाति, गोत्र और क्षेत्र बनाया जाता है और क्यों ब्राह्मण इस घृणा का शिकार होते हैं और इस वर्ष ब्राह्मणों पर आक्रमण क्यों बढ़ने वाले हैं, देखेंगे आज। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए aaj ki taza khabar. तो जी air india की फ्लाइट में एक आदमी ने नशे की स्थिति में एक बहत्तर वर्ष की वृद्ध महिला पर सुसु कर दिया। ये सूचना हम सबके पास है। व्यक्ति का नाम shankar mishra था। अब नॉर्मल प्रेम से भरा व्यक्ति ये सुनते ही सोचेगा यार क्या बकवास आदमी था और इस व्यक्ति पर तो एक्शन लिया जाना चाहिए। पर सब तो नॉर्मल नहीं होते, कुछ लोगों के कान बंदे का सरनेम सुनते ही खड़े हो जाते हैं और यहीं से ब्राह्मण घृणा की ये कथा आरंभ होती है जो आज हम सुनने वाले हैं। राजदीप जी कह रहे हैं अपने स्टेटमेंट में कि भाई सुसु मैन यदि shankar mishra की जगह कोई खान होता तो अभी तक टीवी पर प्राइम टाइम में छा रहा होता और पूरी खान कम्युनिटी को घेर लिया जाता। हो सकता है कि ऐसा हो जाता, परंतु इस वीडियो के अंत में मैं ये बताऊंगा कि ये काम यदि खान करता तो डिबेट क्यों होती। पर राजदीप एक नॉर्मल लॉ एंड ऑर्डर के या फिर सिविल डिसिप्लिन के इशू में जाति और संप्रदाय ले आए। इसका कारण मैं आगे बताने वाला हूं कि क्यों उन्होंने ऐसा किया, परंतु इस मुद्दे पर विवेक अग्निहोत्री से उनकी गुत्थम पजार जरूर हो गई। मुद्दा पर आगे बढ़ गए जब राजदीप जी की जोरू सागरिका जी ने कहा कि भाई भारत के नाम पर धब्बा लगाने वाला कौन है, कोई सिंह, खान, वर्गेस, कृष्णन, रोजैरियो, बासु या मोहंती नहीं है, एक मिश्रा है हिंदी भाषी क्षेत्र से। बेसिकली दीदी ने जितने भी सरनेम लिए कोई भी आज के भारत में, में केवल ब्राह्मण के रूप में नहीं जाना जाता। मोहंती, करण वैष्णव और बासु कायस्थ बताए जाते हैं। मैं पर्सनली जाति में नहीं मानता हूं, परंतु दीदी को आंसर करना है तो कूद रहा हूं दलदल में। अब यहां से ऐसा प्रतीत होता है कि दोनों का आक्रमण shankar mishra के ब्राह्मण सरनेम पर है। राजदीप कह रहे हैं कि भाई ब्राह्मण पर डिबेट नहीं, पर खान पर डिबेट हो जाती टीवी पर। वैसे राजदीप खुद टीवी पर आते हैं, बाकी सागरिका ने तो खुल के ही बोल दिया है ऑलमोस्ट, और ऐसा अब कई लोग कहने लगे हैं। और सूसू का मुद्दा ब्राह्मण सूसू का मुद्दा बनता जा रहा है। कमाल की बात यह है कि भाई उस सेम दिन में जाकिर ने भी दिल्ली में डीटीसी की बस में अपनी पेंसिल निकालकर किसी महिला के सामने पेंसिल घुमा दी थी अपनी। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? जाकिर पर भी किसी ने संज्ञान नहीं लिया था। इसके अलावा नॉर्थ कैरोलिना में एक क्रिश्चियन पैस्टर ने ये काम कर दिया था फ्लाइट में, और अमेरिका में ऐसे कई इंसिडेंट्स हैं जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। पर अमेरिका में तो मिश्रा जी सुसु करने नहीं गए थे। तो जी क्रिश्चियन, हिंदू, मुसलमान सब सुसु करते हैं। इनमें से जो घटिया होते हैं वो प्लेन में किसी के ऊपर सुसु कर देते हैं। सुसु का कोई धर्म नहीं होता।
हाँ, यदि कई मिश्रा और कई यूपी वालों के उदाहरण आप हमारे सामने ले आओगे तो हम भी कल को कह देंगे भाई मिश्रा जी मान जाओ। वैसे सागरिका जी बड़ी कमाल की महिला है, यह गुब्बारे में भरे सीमेंट से उसका धर्म बता देती हैं। आप तो सुसु की बात कर रहे हैं, परंतु साल का आरंभ है और ब्राह्मणों पर आक्रमण आरंभ हो चुका है। कारण जानना चाहोगे? तो जी 2023 में जिन राज्यों में चुनाव हैं वो हैं त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, मिजोरम, तेलंगाना वगैरह वगैरह। इन राज्यों के नाम सुनकर कुछ घंटी वंटी बजी नहीं बजी? तो जी ये वो राज्य हैं जहाँ पर S C S T population जो है ना वो बड़ी संख्या में है। मध्य प्रदेश में ये जो संख्या है ना वो 40% से अधिक बताई जाती है। छत्तीसगढ़ में भी ऐसा ही है और नॉर्थ ईस्ट में तो शेड्यूल्ड ट्राइब की भरमार है ही। अब ऐसे में राजनीति में ब्राह्मण घृणा आना स्वाभाविक है, परंतु राजदीप सागरिका का चुनावों से क्या लेना देना है? तो जी ऐसा ही कुछ ना 2018 में भी इन्हीं राज्यों में चुनाव थे तब भी हुआ था और ब्राह्मण रिमार्क साल के आरंभ से ही आने लग गए थे। चाहे भीमा कोरेगांव का सेलिब्रेशन हो या भारतीय क्रिकेट टीम में एस सी एस टी आरक्षण की बात छेड़नी हो या आरएसएस और बीजेपी को केवल ब्राह्मणों या सवर्णों की पार्टी कहना हो और इसके लिए बीजेपी के हजार लीडर्स का सर्वे तक कर दिया जाए, या फिर आपको ये बताया जाए कि भाई देश में कोई दलित जज है ही नहीं इस समय सुप्रीम कोर्ट में, या फिर ये बताया जाए कि भाई सवर्ण जाति के लीडर्स को कैसे जेल नहीं होती है, केवल सो कॉल्ड छोटी जाति के जो लीडर्स हैं ना उनको होती है। यह सब 2018 में हुआ था जब इन राज्यों में चुनाव थे। अब 2023 में फिर इन्हीं राज्यों में चुनाव हैं और राजदीप सागरिका ने खेल आरंभ कर दिया प्रतीत होता है। क्या कहा, इन सब का चुनाव से क्या लेना देना? तो जी स्वयं पढ़ लीजिए, ब्राह्मण कैसे कांग्रेस के वोटर थे और कैसे बीजेपी के पास चले गए और कैसे कांग्रेस का साथ छोड़ते ही ब्राह्मणों की हालत खराब हो गई, ये आशुतोष कह रहा है। और सारा माल जो है ना वो मैंने 2018 का ही दिखाया है। भाई मीडिया ही तो मुद्दा बनाता है, चाहे ये सब हो या फिर S C S T act dilution का मुद्दा हो जो 2018 में ही हुआ था। बाकी पॉलिटिशियन तो सड़क पर लोगों को भेजता है। अब 2023 है, इन राज्यों में फिर चुनाव है, ब्राह्मण पर आक्रमण बढ़ेगा, यही राजनीति है। परंतु क्या ब्राह्मण ये डिजर्व करता है, वो आगे देखते हैं। तो जी मैं ये मानता हूं कि देश को बनाने में हर कम्युनिटी का योगदान है, ब्राह्मण भी उनमें से ही एक है, परंतु आजकल भर भर कर घृणा पा रहा है। 2 दिसंबर 2022 को जेएनयू की दीवारों पर ब्राह्मण बनिया संहार के नारे लिखे हुए मिलते हैं। कुछ समय पहले ही भीम आर्मी के एक कार्यकर्ता की एक ऑडियो क्लिप वायरल हो रही थी। यहाँ वो क्लिप सुनवाई नहीं जा सकती, परंतु सवर्ण लड़कियों पर यौन हिंसा की धमकियां थी। ट्विटर का मालिक साला स्मैश ब्राह्मणिकल पैट्रियार्की पकड़कर खड़ा होता है, जिसे कदाचित ब्राह्मण शब्द का अर्थ भी ना पता हो। दर्जनों के भाव से ऐसे उदाहरण हैं। कैसे ये घृणा फैल रही है। अठारह सौ सत्तावन के युद्ध में ब्रिटिश राज पर प्रथम गोली किसने चलाई वो सबको पता है, और एक अनुमान के अनुसार 70% फांसी अठारह सौ सत्तावन के बाद ब्राह्मण लड़ाकों को लगी थी। 8 सितंबर अठारह सौ उनसठ को गंगू बाबा को फांसी लगी।
अंग्रेजों के द्वारा कानपुर में। दंत कथाओं के अनुसार इस योद्धा ने अकेले डेढ़ सौ अंग्रेज सैनिकों को समाप्त किया था और यह वाल्मीकि समाज से आता था। लड़ने के लिए अपनी आर्मी में किसने लिया था? नाना साहिब, एक ब्राह्मण। अब इस मुद्दे में अंदर तक घुसा तो बहुत लंबा हो जाएगा, परंतु आपके सामने एक उदाहरण से छोटा सा मैंने सत्य रख दिया है। वैसे ये एब्सोल्यूट नहीं है, परंतु हर समाज की भांति ब्राह्मणों का देश बनाने में योगदान बहुत बड़ा है। अंत में राजदीप जी के मिश्रा वर्सेस खान कंपैरिजन पर आ जाते हैं। तो जी राजदीप जी ने कहा कि भाई मिश्रा है तो शोर नहीं मच रहा, खान होता तो शोर मचा दिया जाता। वैसे डीटीसी का उदाहरण देकर मैंने दिखाया है कि खान पर भी शोर नहीं मचाया गया, परंतु कदाचित मान लेते हैं कि भाई राजदीप जी की जो बात है ना वो सच है, तो उसका कारण पता है क्या है? कम्युनिटी क्राइम रेट नाम की एक चीज़ होती है, उसको समझते हैं। यूके में केवल चार प्रतिशत समाज विशेष है, परंतु जेलों में बंद कैदियों में उनकी संख्या अट्ठारह प्रतिशत से अधिक है। ये न्यायालय द्वारा सजा प्राप्त हैं। जनसंख्या से चार गुना अधिक क्राइम। वहीं यूके में दो प्रतिशत हिंदू समाज है, परंतु जेलों में जीरो प्रतिशत है। यह आधिकारिक आंकड़ा है आपके सामने। आठ प्रतिशत समाज विशेष जनसंख्या वाले फ्रांस में दो हज़ार सोलह के कुछ सर्वेक्षणों के अनुसार पैंतालीस से पचास प्रतिशत जेल में बंद कैदी समाज विशेष से हैं। यूएसए में एक प्रतिशत जनसंख्या, परंतु जेल में नौ प्रतिशत, जनसंख्या से नौ गुना अधिक। जर्मनी में साढ़े छह प्रतिशत परंतु बीस प्रतिशत जेल भर रखा है दो हज़ार अठारह के हफिंगटन पोस्ट के अनुसार। दो हज़ार आठ के वॉशिंगटन पोस्ट के फॉरेन सर्विसेज के अनुसार नीदरलैंड में पाँच प्रतिशत शांतिदूत हैं और बीस प्रतिशत जेल भर रखा है। बेल्जियम में दो प्रतिशत समुदाय है और सोलह प्रतिशत जेल भर रखा है। ऑस्ट्रेलिया में दो हज़ार पंद्रह में सर्वेक्षण में तीन प्रतिशत समुदाय, नौ प्रतिशत जेल भर रखा था। इटली में दो हज़ार चौदह की एक रिपोर्ट के अनुसार तीन प्रतिशत जनसंख्या और पैंतीस प्रतिशत अपराध में भागीदारी। भारत में भी यही हाल है। अपराध हर समाज में हो रहे हैं, परंतु यदि किसी को अपने भीतर सबसे अधिक झांपना है तो वो एक समुदाय विशेष ही है। ये डेटा दिखाता है। और राजदीप जी, यदि आप कह रहे हैं कि भाई इस बात पे डिबेट नहीं होनी चाहिए, तो आपने अपने लिए सच ही कहा था।
11, 11.15 as we were driving to Parliament. We entered Parliament. Within five minutes of us entering, we heard gunshots. And Parliament had been attacked by terrorists. Uh, my, one of our first reactions was, uh, my cameraman said, sir, chaliye. I said, chaliye kahan? Yahan rukna hai. I told him actually close the gate of Parliament, get that guard to close the gate, which they were about to do. Why? So that no other channel could enter. Uh, so that एक बार हमारी story, and then those days there were fewer channels also. I said, यार ये स्टोरी हमें करनी है, आप मजा करो. Wine forgotten, kebabs forgotten. It was a great day. You know, we are like vultures. We feed on, on, on these moments. These are the moments that
बाकी 2023 तो जी राम भरोसे ही है। कैसा लगा ये वीडियो हमें बताएं, शेयर करें इस वीडियो को, क्योंकि यदि आप सत्य को शेयर नहीं करते हैं तो हार आपकी ही होती है। Patreon एवं यूपीआई के माध्यम से हमें सपोर्ट कर सकते हैं। आप देख रहे थे aaj ki taza khabar। जय हिंद, जय भारत।